Good morning all of you. जो विश्व स्तरीय राजनीति विज्ञान का जो केंद्र बनने जा रहा है अध्ययन का, काउंटर डिबेट का, सी आर एल यूनिवर्सिटी कुछ ही दिनों में दावा करेगी अपनी तरफ से कि विश्व में राजनीति विज्ञान का सबसे उच्चतम अध्ययन केंद्र है। इसी कड़ी में आजकल 26 जनवरी रिपब्लिक डे तक राष्ट्रीय पर्व जो भारत का है, कानूनी दिवस भी माना जाए उसे। कल हमने सुशासन दिवस मनाया है 25 दिसंबर को। सु उपसर्ग लगने से शासन से पहले सु अच्छाई का सूचक है। ये बिल्कुल ज़रूरत है और प्रधान आवश्यकता है भारत माता की, भारत देश की, भारत की जनता की नहीं, विश्व समुदाय की भी कि सुशासन हो, सच्चाई और अच्छाई बढ़े, बुराई और झूठ का पतन हो, बैड बार्किंग बंद हो। भारतीय राजनीति में आऊँ अभी सुशासन की ही की कड़ी में। यहाँ का व्यक्ति बड़ा बुद्धिजीवी और श्रमशील माना जाता है विश्व स्तर पर। विदेशी राष्ट्र मानते हैं कि वहाँ के बच्चे बड़े अध्ययनशील हैं और किसी ने कहा था जहाँ पढ़ाई है वहाँ सब कुछ। कवि रहीम ने तो कहा था कि पानी है वहाँ सब कुछ है, रहीमन पानी राखी बिन पानी सब सुन। पर आज के जो राष्ट्राध्यक्ष हैं इस ज़माने के, वो सभी अपने बच्चों से कहते हैं, राष्ट्र के बच्चों से, कि पढ़ लो, आगे वही देश जाएगा, वही राष्ट्र जाएगा, वही कंट्री जाएगा जहाँ जितने पढ़े लिखे बच्चे होंगे, जितना उनका उच्चतम स्तर होगा, highest achievements in the field of education. तो भारत पढ़ाई का केंद्र है, गढ़ है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अब मैं राजनीति विज्ञान की तरफ़ उसी तरफ़ आऊँगा कि सुशासन और सच्चाई की तरफ़ आऊँगा। हमने ये एक अभियान भी चला रखा है चैनल ने कि rise reputation of the mother India, और ये 26 जनवरी तक जारी रहेगा। लाखों करोड़ों जितने भी संदेश प्रसारित, प्रचारित और भेजे जा सकेंगे, उसके लिए सघन प्रयास चल रहा है यूनिवर्सिटीज में भेजने का, दूसरे संस्थानों में भेजने का, मंत्रालयों में भेजने का, ताकि लोग जी जान से जुटे। कुछ बातें बताई गई उसमें कैसे रेपुटेशन में भी इजाफा कर सकते हैं। उसी कड़ी में मैं आज भारतीय राजनीति तरफ़ अब कन्वर्ट कर रहा हूँ। कुछ दिन पहले नहीं, तीस साल से एक शब्द सुनते आ रहे हैं, क्रिकेट घोटाला, भूमि घोटाला। पहले कुछ अलग दल के लोगों ने दूसरे दल की एक वरिष्ठ नेत्री के पति पर आरोप लगाया था, काला कारनामा के नाम से। हरियाणा भूमि घोटाला, राजस्थान भूमि घोटाला, राजस्थान सरकार ने उसको खरीद में सहायता की, बॉर्डर बिका, इस तरह की खबरें भी कुछ अखबारों ने सुर्खियाँ बनाई। लंबा अरसा हो गया उस बात को सुने हुए। किसको लूटा था उसने, राज्य को या जनता को या किसी व्यक्ति को, कितना लूटा था? मैं आरोप लगाने वालों पर कहूँगा, गद्दार न बने, झूठे न बने। ये भी आपको पता होना चाहिए, झूठा मुकदमा लेकर आना भी एक सौ बयासी बी के तहत दंडित किया जाना बनता है। यदि खा गया था राज्य की जनता और राज्य के धन को चूना लगाया या किसी किसान को लगाया आतंकित कर कर, स्थिति स्पष्ट करे जिन लोगों ने आरोप लगाया था, ये भी तय करना होगा कि आरोप लगाने वाला सिद्ध भी करे कि आरोप झूठा था या सच्चा था, क्या उसको कभी बदनाम तो ना किया गया था। आज सुशासन दिवस पर मैं ये भी कहूँगा, यदि वो सिद्ध कर पाते हैं तो काला मुँह उसका है, यदि नहीं कर पाए तो काला मुँह आरोप लगाने वालों का है। मैं ये बता देना चाहता हूँ, ये भारतीय कानून बोलता है, भारतीय संविधान बोलता है। जब हम सुशासन की बात करते हैं, कितना खाया था और कहाँ है, और वो अगर खाया गया था तो आज तक वो धन निकाला क्यों नहीं गया, वो जिम्मेदारी राज्य सरकारों की थी, केंद्र की थी या न्यायालय की थी, जो भी एजेंसी उसके लिए जवाबदेही थी, उसको ऊपर गंभीर आरोप लगे थे। और भारत के सदस्य जो भारत माता के बेटे थे, बड़े उद्वेलित हुए थे कि अगर उस चोर ने हमारा धन खाया है तो उसे क्या सज़ा मिली है।
हमारी पंचायतें ऐसे लोगों पर बड़े कठोर दंड देती रही हैं, परंतु ये भी ध्यान रखिए, यदि किसी निर्दोष व्यक्ति पर आरोप लगाया गया था तो आरोप लगाने वाला भी उतना ही काले मुँह का हकदार है। उस पर दंड लगाया जाए, दंड आयात किया, बिल्कुल उस पर अध्यारोपित किया जाए दंड। इम्पोज्ड पेनल्टी, ये जिस व्यक्ति ने उसको ब्लेम किया था उस पर दंड कहाँ है? ये नहीं चलेगा। मैं भारतीय न्यायपालिका को कहता हूँ कि खड़ी हो, सुप्त अवस्था में ना आए। ये कौन सी बात है कि करोड़ों लोगों के चेहरे में जो बात एक प्रकार से संचारित की गई थी कि उसने खा गया, और यदि खा गया तो धन कहाँ है और खाने वाला काला कहाँ है? नहीं खाया तो उसको बदनाम क्यों गया, सफ़ेद आदमियों को काला क्यों कहा गया, और आरोप लगाने वाले से हम धन लेंगे। ये ऐसे बनेगा महिला विश्वविद्यालय इन चोरों को बुलाकर। दोनों में से एक चोर था, दोनों निर्दोष नहीं हो सकते। मैं माननीय अदालतों से भी कहता हूँ, डिस्पोज ऑफ अकेला नहीं होता। भारत के प्रधान न्यायाधीश को एड्रेस कर रहा हूँ मैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को भी, कि आपकी छोटी अदालतें जब ये कहती हैं, बाहर निकलते हुए लोग हमें बताते हैं कि सर बदमाशी कर गया जज, किसी को दोषी नहीं ठहराया, न तो पेटिशनर को न रिस्पोंडेंट को, और ऐसा कभी नहीं होता। एक व्यक्ति कह रहा था चोरी की है, दूसरा कह रहा नहीं की, उनमें से एक दोषी है। डिस्पोज ऑफ न्यायपालिका को ध्वस्त करने की प्रणाली है, कुछ नहीं है, एक व्यक्ति दोषी है। ये बहुत विशेष स्थिति में होता है डिस्पोज ऑफ का मामला, जो कुछ संवैधानिक मामलों से जुड़ा हो। कई बार ये खुद अधीनस्थ अदालत ये मानती हो कि मामला अगर उच्च अदालत देख ले ज़्यादा बेहतर है। डिस्पोज ऑफ का कुछ अर्थ है। इसका मतलब ये नहीं है कि पिटीशन को न्याय नहीं दिया जाए प्रमाण के बावजूद, और डिस्पोज ऑफ को आगे धक्के खाने के लिए परिषद के न्यायपालिका हिस्सा नहीं है प्रधान न्यायाधीश महोदय। छोटी अदालतें बदमाशी कर रही हैं, जवाबदेही हमारी नहीं है। जज नंगा होकर नंगा न्याय दे रहा है, उसको जूत मारने का हक आपको है ना कि हमें, आपको अधिकार है, हक है और आपका दायित्व भी। बहादुर सिपाही के पिता की हत्या हुई थी, सेशन साहब ने आजीवन कारावास सुनाया था उन लोगों को जिन्हें नंगे होकर जानबूझकर उस फैसले को बदल डाला, जो आज भी चर्चा का विषय बना हुआ है। दो करोड़ पंजाब एंड हरियाणा उच्च न्यायालय की न्यायाधीशा पर जो आरोप लगा था, कहाँ हो जज और कहाँ हो दो करोड़, ये जवाबदेही सुशासन दिवस के दिन इस प्रधान न्यायाधीश, प्रधान न्यायपालक की बनती है। उसके हम जूत मारेंगे सड़क पर नंगे करके तो लोग हमें कहेंगे कि तुमने कानून हाथ में लिया है।
इसलिए भगत सिंह के छोटे भाई बैठे भूखे भेड़िए की तरह उस गंदगी को खाने के लिए, उस गंदगी को जलाने के लिए। प्रधान न्यायपालक से मैं प्रार्थना करता हूँ, विनती करता हूँ सुबह प्रार्थना सभा में कि इस तरह की नंगी व्यवस्था को कपड़े पहनाएँ। बलविंदर शर्मा, पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय का न्यायाधीश जो रजिस्ट्रार कार्य कर रहा था, सुनीता मामले में गंभीर अपराध का दोषी था, कौन से अदालत ने सजा सुनाई है? जनता को बताई जाए। नंगी व्यवस्था नहीं चलेगी, सऊदी अरब की व्यवस्था लोग आयातित कर रहे हैं। मैं भारतीय संविधान की व्यवस्था पर भी संविधान पालकों से भी कर रहा हूँ कि रेस्पेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन में जब अमेंड करते हैं तो एक अमेंड और भी करने के लिए सोच लीजिए कि सऊदी अरब की व्यवस्था हमारी व्यवस्था किसके करीब है। हम अमेरिका जाएँ, उत्तर अमेरिका के देश में जो हमसे कितनी दूर है, या सऊदी अरब के नज़दीक जाएँ, जहाँ कठोर दंड आयात की जाते हैं, आयातित की जाते हैं इस तरह लोगों पर। न्यायपालिका को सुधारने के लिए भी आगे आए न्यायाधीश महोदय, भारत माता के अच्छे बेटे आगे आए। गोगोई जैसे न्यायाधीशों की ज़रूरत नहीं है यहाँ, अच्छे न्यायपालकों की ज़रूरत है। राष्ट्रवाद बढ़ाने के लिए, नागरिकों को करते भाव जगाने के लिए ज़रूरी है कि अच्छे आदर्श पेश किए जाएँ। हौसला पस्त होता है। भगत सिंह जी, लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस जी और चंद्रशेखर जी, बिपिन चंद्र पाल जो दूसरे जो भारत माता शहीद हुए थे, वे हँसते हँसते मरे थे। अगर उनकी आत्मा को जाकर बता दिया जाए तो आत्मा रोने भी लग सकती है उनकी। मैं आज ये बता देता हूँ प्रधान कार्यपालक को, कभी ये न कह डालें कि ये नंगे तो उन नंगों से भी खराब है, तब क्या मुँह रहेगा तुम्हारा, किसको दिखाओगे तुम? व्यवस्था सुधरे। कल जिस महिला के पति को लोग चोर बता रहे थे, कल वो भी चिल्ला रही थी लखनऊ में, अयोध्या में भूमि घोटाला हो गया। पहले अपनी सफाई तो दे, उसने दूसरों पर और मत डाला। भूमि घोटाला उससे पूछा जाना चाहिए, इस्तगासा दायर करवाने के लिए कहा जाना चाहिए, इस्तगासा दायर के लिए माननीय अदालत में कहाँ हुआ भूमि घोटाला, और नहीं सिद्ध कर पाए तो दोषी वो बने। दिल्ली क्रिकेट संघ, भाई जेटली के आँसू तक आ गए थे, कहा मैं जब मेरे ऊपर आरोप लगाया कि मैं दोषी नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ, मैंने अदालत को बताया गया। और राम जेठमलानी को जज को ये कहना, जज महोदय को कहना पड़ा था कि थोड़ी भाषा में शालीनता भी लिया।
उचित नहीं है। बाद में जो ये नया नेता उभरा है केजरीवाल, उसने कहा कि माफ़ी माँगता माफ़ी मांगने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों मांग रहा तू माफ़ी? यदि दोषी नहीं है तो अपने कोटेशन बना रहे, अपने कमेंट्स पर जाए, दोषी है तो क्यों ऐसे बयान क्यों देता भाई तू जो माफ़ी मांग रहा है? ये गलत है। ये चीज़ें शोभा नहीं देती। मैं सभी को कह रहा हूँ, भारतीय राजनेताओं जो छोटे कद से लेकर बड़े कद तक जो भी लोग राजनीति कर रहे हैं, कि शालीनता बनाएँ और कानूनी भाषा सीखें। मैं माफ़ी मांग रहा हूँ, झूठे आरोप लग देना, आरोप कुछ मिला नहीं। कल मैं ये भी संविधान दिवस मनाने जा रहे हैं, ममता बनर्जी को मैं in the morning assembly kicking करूँगा। एक जिम्मेदार मुख्यमंत्री बने, उसके शिक्षा मंत्री का जो ये बयान है, मैं बिल्कुल मैं इन चीज़ों पर दावे के साथ खड़ा हूँ। मैं ये बताना चाहता हूँ इन सबको, उसके शिक्षा मंत्री का बयान वो राज्यपाल महोदय के पद की गरिमा को ही ख़त्म करना चाहता है, भारतीय संविधान आस्था व्यक्त नहीं करना चाहता। यूनिवर्सिटीज़ की चांसलरशिप को लेकर मामला था, वो कह रहा था कि हम अध्ययन कर रहे हैं और राज्यपाल महोदय को चांसलर पद से हटाना चाहते हैं। ये कोई भाषा ही नहीं है, बहुत गरिमापूर्ण पद है। यदि उसको व्यक्तिगत रूप से वो कानूनी है, उसके पास आधार है तो माननीय अदालत में है। प्रेस में इस तरह की बातें और भारतीय संविधान को ललकार रहा है, इस तरह के मंत्री को डिसमिस भी किया जाना चाहिए और सजा दी जानी चाहिए। अगर आधार है तो उसकी बात को उसको न्याय दिया जाना चाहिए। मैं ये भी साथ कह रहा हूँ, गैर जिम्मेदार बयान देना सब बंद करें। मैं ये भी सूचित और सुशासन दिवस के दिन कह रहा हूँ, अगर बयान दिया जाए तो उसको सिद्ध किया जाए। हमें तो हमेशा करें, आपके पास है तो प्रमाण लीजिए, हमेशा कहते हैं कार्यपालक, न्यायपालक और जो ये दूसरे जो हैं विधायिका वाले, ये कहते हैं प्रमाण लेकर आइए, और ये बगैर प्रमाण के बोल देते हैं, ये गलत बात है। ये अच्छे नागरिक बने, सभ्य नागरिक बने और उसी बात को कहें जिसका प्रमाण हो। अप्रमाणिक भाषाओं का प्रयोग करके और वोट बटोरने का जो एक लूट, वोट की लूट को हम उसे भारतीय नागरिकों से, ये अच्छा नहीं है और ये नहीं चलने दिया जाएगा। चैनल इसके लिए खिलाफ खड़ा और इनको बिल्कुल इस तरह की भाषा प्रयोग करने वालों से ये भी कहता है कि भैया मर्यादित आचरण करें। और प्रधान न्यायपालक महोदय से मैं मॉर्निंग असेंबली सबसे अधिक प्रार्थना कर रहा हूँ कि छोटे दर्जे के का जज काफ़ी हद तक दोषी हैं, उनके ऊपर जो है ना उनको लताड़ें, उनको ऐसे लताड़ें जैसे एक बदमाश और गुंडे को पुलिस के सड़क पर पीटती है ना, इस ढंग से प्रधान कार्यपालक महोदय से बता रहा हूँ मैं। मुझे कभी अवसर दे मैं बता दूँगा, मेरे पास प्रमाणिकता उपलब्ध है। मैं पहले कहता हूँ कि हम प्रमाण से बोलते हैं और हम प्रमाण से बोलना ही पसंद करते हैं, परंतु उन लोगों को दंड देने के लिए जो नार्को टेस्ट और वगैरह जो भी हैं, पोलोग्राफिक टेस्ट, उनका प्रयोग किया जाए ताकि पता लग सके रात को इसके रीडर से कौन मिला था और ये रीडर से कब मिला था। ये बहुत बड़ा इशारा दिया मैंने मॉर्निंग असेंबली में कि इसके रीडर से कौन मिला था और ये रीडर से कब मिला था। ये एक बहुत बड़ा पेज है और मैं 26 जनवरी को जो हम संविधान दिवस, संविधान भारतीय कानून की जो पुस्तक है वो लागू हुई थी, उसको समर्पित करने के लिए बता रहे हैं कि न्यायपालिका का सुदृढ़ होना अति आवश्यक है और हमारे सामने एक नया प्रश्न भी खड़ा हो गया है। संशोधन की जो बात ही चल रही है, जो संसद बार बार कानून बना रही है तो एक कानून ये भी देख ले कि भारत की न्यायपालिका जो है वो अमेरिका वाली व्यवस्था कारगर होगी या सऊदी अरब वाली। ये भी नया प्रश्न चिन्ह हमारे सामने खड़ा हो गया। धन्यवाद।